आने वाली नसलों को भी कुछ सीखने को मिल सकता है जब हमारे देश में सरकस में जानवरों की खेल पर पबंदी लग गई कि आप टॉर्चर करते हो जानवरों को तो जानवरों को खेल नहीं हो सकता तो सरकस में ने सोचा अब इनका क्या करेंगे उन्होंने दस के दस शेरों को एक ट्रक में बिठा कर बंगाल के जंगलों में छोड़ दिया पंदरा दिन के बाद पता चला उन दस शेरों में से साथ शेरों को जंगली कुछे खा गए क्योंकि वो शेर बना बनाया मीट खाने के आदी हो गए थे वो अपना टैलेंट भूल गए दूसरी तरस कुत्ते भूखे मरते शिकारी बन गए कि भूख से भी तो मरेंगे चलो कठे हो के शेर को मार लेते हैं इसलिए जो माबाब अपने बच्चों के लिए ज्यादा बड़े बैंक बैलेंस ज्यादा बड़ी प्रॉप्टी ज्यादा बड़ी फसिल्टी छोड़के जाते हैं असल में वो अपने बच्चों को सरकस के शेर बना जाते हैं हम आज फैसला कर ले इस शो के जरीए कि भले दो दिन भूखे रह लेंगे लेकिन अपना शिकार खुद मार के खाएंगे क्योंकि हम लोग नीचे से आएं हर फिल्ड में दो किसम के लोग होते हैं ग्रास रूटर्स और पैराशूटर्स फर्क सिर्फ इतना है ग्रास रूटर्स सिर्फ ऊपर को जा सकते हैं और पैराशूटर्स सिर्फ नीचे को आ सकते हैं दुनिया की कुछ पैराशूट ऊपर नहीं लेकि जाते हैं आदमे को तो इसलिए ये चोटी चोटी चीजे हैं हसी के साथ साथ अगर हम ऐसी चीज़ें भी सीख लें